हो अच्छा आप लोग आ गए तो वेलकम बैक टुद चैनला केन आज आज हम बात करने वाले पोराम के ऊपर तो यह जो भी किया नहीं है रिरेक के न यह वहां दो बेस्ट वर्कॉट है मैं आता हूं बात पर आता हूं जब हम लोग टीशेट पहनते हैं तो ट्राइसिप इतन बढ़ दीए और शट जब पहनें एक फोल्ड़ करके तो फोरम जितने बढ़ा होता हाथ बाएब ने केलिए फ्लेक्स करने के लिए तो फ्लेक्स करने के लिए उसा है वह आप कोई भी वर्कॉट करो आप जेस्ट करो आप ट्राइब करो आप बैक करो आप कोई भी वर्काट करो four arm involved हो ही जाता है अंतिन रियंग मारो वह अलग बात है लेक छोल के अपरबोडी का कोई भी वर्काट करो तो फोर अमका वर्काट हो ही जाता है फिर भी फोराम का अलग से कुछ वार्काउट से जिसी कि अभी में दिखाने वालों दो कुछ वार्काउट वह बहुत अंडरेटेड है तो यह वर्कॉट आप कर सकते हो अब अगर करोगे तो आपका बोरी में बहुत सेक्सी फोराम में बंप आएगा तो चलो शुरू करते हैं फर्स वर्क तो दूवेट लेलो अपने हिसाब से वेट लेना हाथ को थोड़ा बेंड रखो और कुछ नहीं ऐसे होल्ड कर रखो और अगर आपको होल्ड करने में थोड़ा बोरिंग लग रहे है तो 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 चल किया हो आएँ पूरा जिम का एक चिक्कल लोगा हो एक चकल में एक कर रहे हो डंबल से वो डंबल को री रेक करने में फिए अपना जो फोरा में सब से जादा वोच होता है तो आप जो भी विड्वान करो मत थेको तब घ्रक आपको जो और 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 बिना रोके हाथ को मोरो और फिर 1 यह पार्ट का वर्काउट कोई नहीं करता ठीक है यह जब करोगे न आप करके देखो फिर बताने मेरे को यह दस-दस का एक सेट होगा मालब 10 ऐसे 10 ऐसे एक सेट वापस ऐसे था से फिर आसे तीन सेट ओर तो फ्रम पोटो चोटा मसल है आधार वर्कोट जरूरत नहीं है मैं दिखाता हूं मेरे हिसाब से वह चुम्मा वापाला वर्कोट यह दोनों एक वर्कोट है इसके बाद आता है इसको थोड़ा नीचे लगाओ लब तीन या चान नमबर पर ठीक है यह वाला रोड होगा आपके पास जो ऐसा घूमता हो जिस पर प्रैसे मारते हो वह वाला रोड लगाना है थोड़ा सामने आना है हाथ को अपर लेके जाना है और फिर वान पूरा घूमाना यह यह बेटर ह होगा आगर आप कोई रोप लगा के रोप में कर सकते हो लेकिन मेरे जीन पर वह ब buna nahmyer थेक्स जों इसको मैं ऐना वैसा रोट है ना इस रोप है तो इसलिए बहुत करता हूँ पंड़ा सेकंड कर लो फिफ्टी सेकंड का एक सेट फिर फिफ्टी सेकंड के एक सेट यह होगा आपका तीसरा वर्काउट एक फ़नी चीज़ बताऊ आपके जिम में ऐसे आपको पता ही नहीं है उससे दूसरा कुछ भी हो सकता है अब यह आप बोलोगी क्या बात कर रहा हूं कि ऐसे इकुपमेंट्स है जिसे वर्काउट हम लोग दूसरा वर्काउट भी कर सकते हैं आपके जिम में यह क्लिप्स तो होंगी जो आपको वर्काउट के टेम पर लगाते हो अपने जिम में लगाते हो जब क्लिप लगाना हो इससे आप इतना अच्छा फोराम का वर्काउट कर स इससे ट्रेन होगा ना यह हां यह सॉफ्ट है ठीक है आपको अगर हाट करना है तो आप खरीद भी सकते हो फोराम का मशीन आता है तो लेकिन इससे भी काम चल जाता है इससे आप करो 40-50 करो हाथ में आटोमेटिक पंपा जाएगा उसके जैसा काम हो जाएगा आप ऐसे करते र यह तीन चल वर्कट अगर रेगुलर करते हो ना तीन हफते बाद में को बताना कि भाई फोराम में अच्छा पंप आया मेरा साइज इंक्रेजबा है और क्या है नहीं है देखो सच बात ही है ना मेरा फोराम में मैं ज्यादा एफट नहीं डाला क्यूंकि जैनेटिस अगर आपको नहीं भी है आप उसको भीट कर सकते हो हार्ड वक के साथ तो अब यह चार जो वर्कट दिखाया वह आप कर सकते हो तीन हफते बाद में को पताना कि क्या सीना किया नहीं तो चलो आज की वीडियो इतने था फोराम का इतने वर्कट है चोटा सा मसल है और मिलता नहीं में अंतल दन मस्त खाओ पेट रहाओ प्लता नहीं में बाबाई टूम